आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है एक, पारिस्थितिक तंत्र में अवसादी चक्र की महत्वपूर्ण विशिष्टताओं का वर्णन कीजिए। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। ठीक है, तो जो पारिस्थितिक तंत्र है उसमें जो अवसादी चक्र है उसकी विविधता या विशेषता का हमें वर्णन करना है। तो जो अवसादन चक्र होता है वह क्या होता है? वह जैव भू रसायन चक्र का एक प्रकार है। किसका प्रकार है? जो जैव भू रसायन चक्र होता है, जैव भू रसायन चक्र होता है, उस रसायन चक्र का क्या है? एक प्रकार है। ठीक है, तथा यह जो अवसादी चक्र होता है, इस अवसादी चक्र में जो पोषक तत्व होते हैं, क्या होते हैं? जो पोषक तत्व होते हैं, उन पोषक तत्वों का संचय कहाँ होता है? उन पोषक तत्वों का जो संचय होता है वह होता है पृथ्वी की चट्टानों में। किधर होता है? जो पृथ्वी रहती है उस पृथ्वी की चट्टानों में जो पोषक तत्व रहते हैं उनका संचय होता है। ठीक है, जैसे कि कौन-कौन से पोषक तत्व? जैसे कि फॉस्फोरस, जैसे कि फॉस्फोरस, ठीक है, पोटेशियम, फॉस्फोरस, पोटेशियम, सल्फर और कैल्शियम, इन सभी का। ठीक है, इन सभी जो आदि चक्र रहते हैं इन सभी का क्या रहता है? चट्टानों पर ही संचय होता है। ठीक है, तथा यह चक्र अपेक्षाकृत कौन सी गति से होता है? अपेक्षा से अधिक धीमी होती है। इसकी जो गति रहती है वह कौन सी होती है? धीमी होती है, क्योंकि ये अधिक परिपूर्ण नहीं होते हैं। अधिक क्या होते हैं? अधिक परिपूर्ण नहीं होते हैं, जिस कारण इनकी गति जो रहती है वह कैसी रहती है? वह थोड़ी धीमी रहती है। ठीक है, तथा इनमें जो चक्रित तत्व रहते हैं वह चक्रित तत्व रहते हैं वह किसी भी संचय स्थल में, किसी भी संचय स्थल में फंस जाते हैं, या फिर कह सकते हैं कि किसी भी संचय स्थल में फंस कर रह जाते हैं, तथा इनका जो चक्रण रहता है वह बाहर हो जाता है। और चक्रण क्या हो जाता है इनका? बाहर हो जाता है, यानी कि पृथ्वी की उपलब्धता पर क्या बढ़ जाता है? गहरा प्रभाव पड़ता है। ठीक है, और कई सालों तक यह क्या हो जाता है? इसमें रुकावट भी बनी रहती है। क्या रहती है? कई सालों तक यह क्या करता है? जो पोषक तत्व रहते हैं उनको स्टोर करके भी रखता है। ठीक है, तो यह थी इसकी जो महत्वपूर्ण विशेषताएं थी वह। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।